नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। बात करेंगे UPSSSC VDO की 2142 पदों पर नई भर्ती 2022 के विज्ञापन के बारे में, जिसके लिए जो प्रक्रिया है ये स्टार्ट हो चुकी है और UPSSSC को संपूर्ण पदों का जो अधियाचन है ये प्राप्त हो चुका है। तो कब तक इसका नया विज्ञापन रिलीज किया जाएगा और क्या ट्रिपल सी मांगा जाएगा या फिर नहीं मांगा जाएगा। इसके अलावा UPSSSC VDO 2018 की भर्ती जिसका एग्जामिनेशन कोर्ट की तरफ से कैंसिल कर दिया गया था, तो इसके लिए न्यू EXAM DATE क्या रहने वाली है, सारी चीजें वन बाय वन हम यहां से समझने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। साथ ही यूपी की भर्तियों की सही और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें। अब देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे UPSSSC 2018 VDO की भर्ती के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPSSSC ने इस एग्जाम को कैंसिल कर दिया था, अब 2022 में इस एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाएगा। तो कब तक करवाया जाएगा इसको लेकर के हम यहां से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे UPSSSC के नए एग्जामिनेशन के कैलेंडर के बारे में। आप सभी जानते हैं कि जो इसका 2022 का कैलेंडर है ये तो जारी कर दिया गया है, लेकिन इसमें कहीं भी VDO 2018 के एग्जामिनेशन को लेकर के जानकारी नहीं दी गई है। और इसमें अगर हम बात करें तो सितंबर तक का जो पूरा महीना है ये व्यस्त है, कहीं पर भी इसमें जगह नहीं बची है कि VDO 2018 की भर्ती के जो एग्जामिनेशन है ये करवाया जा सके। तो इसका क्या एग्जामिनेशन अक्टूबर माह में हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है? देखिए, अक्टूबर में भी संभावना काफी ज्यादा कम है, क्योंकि सितंबर में UPSSSC पेट का भी एग्जामिनेशन होना है और उसके बाद इसमें जो है रिजल्ट इसका आना है, और रिजल्ट आने के बाद भी यहां से जो है कई सारी चीजें होती है जो कि UPSSSC समय से नहीं करवा पाता है। इसी को लेकर के अक्टूबर में भी काफी ज्यादा कम ही चांसेस हैं कि जो इसका एग्जामिनेशन है ये संभव हो पाएगा। आप ये मान के चलिए कि जो है नवंबर या फिर दिसंबर तक 2018 VDO भर्ती का जो एग्जामिनेशन है ये हो पाएगा। इसके पहले चांस बहुत ही ज्यादा कम है। आप मान सकते हैं कि 5 से 10% उम्मीद है कि अक्टूबर में पेपर हो पाएगा। अब इसके बाद देखिए हम बात करेंगे VDO 2022 की नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसकी अनाउंसमेंट भी इसके पहले हो गई थी कि 2142 पदों पर नई भर्ती का जो विज्ञापन है ये VDO के पदों पर जारी किया जाएगा। तो कब तक जारी किया जाएगा, क्या 2022 में नई भर्ती आ पाएगी या फिर नहीं आ पाएगी, और अगर नई भर्ती आएगी 2022 में तो क्या इसके लिए ट्रिपल सी मांगा जाएगा या फिर नहीं मांगा जाएगा। देखिए, सबसे पहले मैं आप सभी को यहां से जो है क्लियर कर दूं ट्रिपल सी को लेकर के, जब से UPSSSC ने एक नया एग्जामिनेशन स्टार्ट किया है UPSSSC पीटी का, तब से यहां से जो है कई सारी भर्तियों में जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसमें चेंजमेंट देखने को मिली है। चाहे आप लेखपाल को देख लें या फिर UPSSSC की तरफ से जारी किए गए अन्य भर्तियों के विज्ञापन को देख लें। लेखपाल को ही अगर आप देखें तो इसमें भी जो ट्रिपल सी की अनिवार्यता है वो खत्म कर दी गई है। तो चांस यहां से काफी ज्यादा कम है कि VDO में भी इस बार ट्रिपल सी को खत्म कर दिया जाएगा और जो इसकी एलिजिबिलिटी निर्धारित होगी ये मात्र पेट के अकॉर्डिंग ही निर्धारित होगी, सिर्फ पेट ही इसमें अनिवार्य होगा। और अब देखिए सबसे महत्वपूर्ण चीज की बात करें कि जो इसका नोटिफिकेशन है ये कब तक जारी किया जाएगा, कब से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होंगे। तो देखिए यूपी में चाहे वो यूपी ट्रिपल एससी की भर्ती हो, यूपी पीएससी की हो, या फिर यूपीएससी डबल एसबी की हो, या फिर कोई अदर बोर्ड की भर्ती हो, सरकार की तरफ से यहां से अनाउंसमेंट तो हो जाती है, लेकिन जो विज्ञापन है वो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सालों साल देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इस बार आपको यहां से एक और चीज खास देखने को मिलेगी कि योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से यह भी कहा गया है कि 100 दिनों के अंदर अंदर जो इस भर्ती की प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि 100 दिन के अंदर अंदर जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा। अब देखना होगा कि 2022 तक यानी कि आ, जो है आगामी 5 से 6 महीनों तक इसका जो नोटिफिकेशन है वो जारी होता है या फिर नहीं। लेकिन अगर इस अनाउंसमेंट के मुताबिक हम यहां से बात करें तो हर हाल में 2022 तक तो इसका विज्ञापन जारी हो ही जाएगा, चाहे वो नवंबर तक जारी हो या फिर दिसंबर तक जारी हो। फिलहाल कोई भी लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रखें। Thank you so much.